आज हम सीखेंगे साधारण ब्याज। आपके घर में या स्कूल में कोई ना कोई उत्सव ज़रूर मनाया गया होगा। कई बार उत्सव मनाने के लिए आवश्यक चीज़ें हमारे पास नहीं होती, तब हम इन्हें कुछ समय के लिए उधार लेते हैं, जैसे पानी के जार, टेंट, स्पीकर इत्यादि। जब हम इन्हें लौटाते हैं तो इनके साथ इनका शुल्क यानी फ़ी भी देते हैं। वस्तुओं की ही तरह कई बार हमें धनराशि भी उधार लेना आवश्यक हो जाता है। जैसे अगर किसी व्यक्ति को कोई उद्योग शुरू करना है, लेकिन उसके पास पर्याप्त धनराशि नहीं होगी तो वह बैंक या किसी व्यक्ति से कुछ समय के लिए धनराशि उधार लेता है। उधार ली गई धनराशि को मूलधन यानी प्रिंसिपल कहते हैं। उधार लेने से पहले उधार लेने वाला उधार देने वाले के कुछ नियमों और शर्तों पर सहमत होता है, जैसे समय और शुल्क। निश्चित अवधि तक व्यक्ति इस धन का उपयोग अपने काम के लिए करता है। जब व्यक्ति मूलधन लौटाता है तो वह मूलधन के साथ जितने समय के लिए धनराशि उधार ली है, उसका शुल्क भी चुकाता है। मूलधन के साथ लौटाए गए अतिरिक्त धन को ब्याज यानी इंटरेस्ट कहते हैं। मूलधन में ब्याज मिलाकर पता किया जाता है कि कितनी कुल धनराशि लौटानी है। इस धनराशि को मिश्र धन यानी अमाउंट कहते हैं। उधार ली गई धनराशि कब लौटानी होगी और इस पर कितना ब्याज लगेगा, यह शर्तों में दर्शाया होता है। साधारणतः ब्याज एक वर्ष की अवधि के लिए प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है, जिसे हम ब्याज की दर यानी रेट ऑफ़ इंटरेस्ट कहते हैं। जैसे आठ प्रतिशत प्रति वर्ष या आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर का अर्थ है, जब मूलधन सौ रुपए होगा, तब वर्ष के अंत में सौ रुपए के साथ सौ रुपए का आठ प्रतिशत बराबर आठ रुपए अतिरिक्त देने होंगे, यानी कि मिश्रधन बराबर सौ रुपए धन आठ रुपए बराबर एक सौ आठ रुपए देने होंगे। अब आइए इसे एक उदाहरण से और अच्छे से समझें। प्रकाश रमेश से तीन वर्ष के लिए बीस हज़ार रुपए का कर्ज लेता है। कर्ज लेते समय प्रकाश और रमेश इस शर्त पर सहमत होते हैं कि धनराशि उपयोग करने के बदले में प्रकाश रमेश को 12 प्रतिशत प्रतिवर्ष के दर से ब्याज देगा। चलिए पता करते हैं तीन वर्ष बाद प्रकाश रमेश को कितनी धनराशि लौटाएगा। यहाँ ब्याज की दर है 12 प्रतिशत प्रतिवर्ष। क्या आप बता सकते हैं इसका क्या अर्थ है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही 12 प्रतिशत या बारह बटे सौ प्रति वर्ष की ब्याज दर का अर्थ है प्रकाश रमेश को एक वर्ष अवधि के लिए सौ रुपए पर बारह रुपए का ब्याज देगा। हम कह सकते हैं कि एक वर्ष अवधि के लिए उसे एक रुपए पर बारह बटे सौ रुपए का ब्याज देगा। इस तरह से एक वर्ष अवधि के लिए बीस हज़ार रुपयों पर उसे बीस हज़ार रुपए गुना बारह बटे सौ बराबर दो हज़ार चार सौ रुपए इतना ब्याज देना होगा। लेकिन यह तो एक वर्ष के लिए हुआ। प्रकाश ने कर्ज तीन वर्ष के लिए लिया है, इसलिए तीन वर्षों की अवधि के लिए ब्याज होगा बीस हज़ार रुपए गुना बारह बटे सौ गुना तीन बराबर दो हज़ार चार सौ रुपए गुणा तीन बराबर सात हज़ार दो सौ रुपए। इसलिए तीन वर्ष बाद लौटाई जाने वाली धनराशि यानी मिश्र धन है बीस हज़ार रुपए मूलधन, धन सात हज़ार दो सौ रुपए ब्याज बराबर सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपए। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात निकल कर आती है। तीनों वर्ष के लिए मूलधन यानी प्रिंसिपल समान है। इस तरह से अगर मूलधन प्रत्येक वर्ष के लिए समान रहता हो, तब ब्याज भी समान रहता है। ऐसी स्थिति में प्राप्त ब्याज कहलाता है साधारण ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह साधारण ब्याज प्राप्त करने के लिए हमने मूलधन, ब्याज की दर और समय का गुणन किया है। इस समझ से क्या आप साधारण ब्याज प्राप्त करने के लिए कोई सूत्र बना सकते हैं? सोचिए सोचिए। सही सोचा, यह होगा साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा ब्याज की दर गुणा समय। अगर हम साधारण ब्याज को आय से, मूलधन को पी से, ब्याज की दर को आर प्रतिशत या आर बटे सौ से और समय को टी से निरूपित करें तो साधारण ब्याज आय प्राप्त करने के लिए हम सूत्र लिख सकते हैं पी गुणा आर बटे सौ गुणा टी या पी आर टी बटे सौ। ध्यान रहे, समय हमेशा वर्षों में होना चाहिए। यदि हमें समय महीनों में दिया होगा तो हम इसे 12 से विभाजित कर वर्षों में परिवर्तित कर लेंगे। इस तरह यह भी जान ले कि अगर हमें इन चारों में से तीन का मान पता है तो हम इनकी उचित व्यवस्था कर चौथी अज्ञात राशि का मान ज्ञात कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम मिश्र धन को ए से व्यक्त करते हैं तो मिश्र धन ए बराबर पी धन आई लिखा जा सकता है। इस तरह से आज हमने सीखा साधारण ब्याज। अगले वीडियो में हम इनसे संबंधित कुछ उदाहरणों को हल करेंगे।